वैश्विक महामारी कोरोना वायरस से बचाव को लेकर केंद्र एवं बिहार सरकार के द्वारा लगाई गई लॉकडाउन के तीन माह बाद amarpur थाने में पुनः भूमि विवाद का निपटारे के लिए थानाध्यक्ष कुमार सन्नी एवं सीओ सुनील कुमार शाह की अध्यक्षता में शनिवार के दिन जनता दरबार का आयोजन किया गया। आयोजित जनता दरबार में विभिन्न गांवों के आधे दर्जन फरियादियों ने भूमि विवाद से संबंधित आवेदन दिया, जिसमें बनियाचक गांव के दिनेश मंडल जमीन मापी के लिए, भीकनपुर गांव के वीरेंद्र कुमार शर्मा ने भूमि विवाद, तारडी गांव के विवेकानंद ठाकुर की पत्नी वीणा ठाकुर ने विवादित जमीन पर धारा एक लगने के बावजूद विपक्षियों के द्वारा जबरन मकान निर्माण करने, नंदलाल पट्टी के दशरथ मांझी ने पारिवारिक बंटवारा को लेकर आवेदन दिया। मौके पर मौजूद सीओ ने जनता दरबार में आए फरियादियों की समस्याओं को बारीकी से सुनकर अंचल कर्मी से सभी आवेदनकर्ताओं को अगले शनिवार को आने की तारीख देने का निर्देश दिया। मौके पर अवर निरीक्षक गणेश पासवान, सहायक अवर निरीक्षक बीके तिवारी समेत अंचल कर्मी अवधेश कुमार व अन्य पुलिसकर्मी मौजूद थे। सरकार एक और जहां जल जीवन हरियाली के तहत सरकारी जमीन सहित निजी जमीन पर वृक्षारोपण कर हरियाली को बढ़ावा दे रही है, वहीं जयपुर थाना क्षेत्र में असामाजिक तत्वों द्वारा एक आम के बगीचे से पांच दर्जन से अधिक लग चुके आम के पौधों को बेरहमी से काट डाला। घटना की सूचना पर सहायक अवर निरीक्षक मैनेजर सिंह ने घटनास्थल का जायजा लेते हुए किसान के बयान पर अज्ञात पर मुकदमा दर्ज कर लिया है। मोहलिया वरन निवासी राम नरेश यादव ने रसोईया मोजा में लगभग डेढ़ एकड़ जमीन पर पिछले वर्ष डेढ़ सौ आम का पौधा लगाया था। सुरक्षा के लिहाज से चारों तरफ ट्रेंच कटाकर बंजर भूमि पर काफी मेहनत से आम का पौधा लगाया था। शुक्रवार की रात्रि कुछ अज्ञात लोगों ने बगान में घुसकर कटारी से एक तरफ से पौधे को काट दिया। सपोर्ट के लिए लगाया गया बांस के बल पर सभी कटे पौधे सुबह तक खड़े थे। उन लोगों को लगा कि सभी पौधे कट चुके हैं, इसी भ्रम में कुछ पौधे बच गए। किसान राम नरेश यादव ने बताया कि उन्होंने जमीन खरीद कर आम की बागवानी की थी। उन्होंने पुलिस को बताया किसी के साथ उनका दुश्मनी नहीं है, बावजूद ऐसी घटना से वो स्तब्ध है। पिछले वर्ष भी यादव मार्केट टेंगरिया गांव के पास के चंद्रशेखर भारती द्वारा लगाए गए सागवान के बगीचे में भलुआ गांव के ही कुछ असामाजिक तत्वों ने गांव में शराब पीकर नशे में दर्जनों पौधों को काट डाला था। बात थाने तक गई मगर आई गई हो गई। पुलिस ने दावा किया है कि जल्द ही सभी आरोपी पकड़े जाएंगे। बांका जिला के panjwara के संकट मोचन चौक के पास शनिवार को मछली बाजार लगाने के क्रम में स्थानीय दुकानदार और मछली विक्रेताओं के बीच तीखी नोकझोंक हुई, जिसमें दोनों पक्ष एक दूसरे से भिड़ गए और हल्की मारपीट की भी घटना हुई। इसको लेकर स्थानीय दुकानदारों का कहना है कि panjwara में मछली बेचने के लिए संकट मोचन चौक के पास सड़क किनारे गली में जगह बना दिया गया है, लेकिन फिर भी मछली विक्रेता उनकी दुकानों के आगे अपनी दुकान लगा देते हैं, जिससे उन्हें परेशानियों का सामना करना पड़ता है और आए दिन इसको लेकर विवाद होता रहता है। साथ ही उनके दुकानों के आगे मछली बेचने की वजह से सड़ांध और गंदगी पसरी रहती है। इससे आम लोगों को भी काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। उधर पुलिस के मौके पर पहुंचते ही मामला शांत हो गया।
banka के amarpur थाना क्षेत्र के दो अलग अलग जगहों पर जमीन विवाद को लेकर मारपीट में महिला समेत आधे दर्जन लोग जख्मी हो गए। जख्मी बादशाहगंज गांव निवासी मंटू कुंवर, इनकी पत्नी मंजू देवी, इनके पुत्र भोला कुंवर, गौतम कुंवर, कौशलपुर गांव निवासी उपकारी चौरसिया एवं इनकी पत्नी उमा देवी का प्राथमिक उपचार स्थानीय रेफरल अस्पताल में डॉक्टर नवल प्रसाद शाह के द्वारा किया गया। मामले को लेकर बादशाहगंज गांव निवासी मंटू कुंवर ने बताया कि मेरी निजी जमीन पर दिए गए दीवार को जबरन गाँव के ही शशि कुंवर तोड़ने लगा, जिसका विरोध करने पर शशि कुंवर, बजरंगी कुंवर, मिथुन कुंवर, अंगद कुंवर, शुभम कुंवर समेत आठ लोगों ने लाठी डंडा से प्रहार करते हुए जख्मी कर दिया। वहीं कौशलपुर गांव निवासी उपकारी चौरसिया ने बताया कि गांव के ही रामनंद यादव जबरन मेरी निजी जमीन पर कूड़ा फेंकता था, जिसकी लिखित आवेदन 20 जून को थाने में दिया गया था। इसी बात को लेकर रामनंद यादव, बलराम यादव, कुंदन यादव लाठी डंडा से लैस होकर आए और कहा कि थाने में दिया हुआ आवेदन वापस लो। विरोध करने पर लाठी डंडा से प्रहार करते हुए जख्मी कर दिया। मामले को लेकर थाना अध्यक्ष कुमार सन्नी ने बताया कि आवेदक के द्वारा दिए गए आवेदन पर अनुसंधान किया जा रहा है।